प्यार तो होना ही था, प्यार तो होना ही था। सो गाइस, प्यार तो होना ही था, है ना, लड़ाई तो होनी ही थी, मुलाकात तो होनी ही थी। इस तरीके से ऐसे सेंटेंस को, जैसे बोले यार शादी तो होगी ही, है ना, शादी तो होनी ही थी। तो यार ऐसे सेंटेंस हम बोलते हैं कैसे हैं यार? तो ऐसे सेंटेंसों को बनाने के लिए यहाँ पर एक यूज़ है। आप पहले देयर लें, देयर के बाद अगर, पहले आप देयर लें, अगर होनी है, अगर है आता है तो इज लीजिए, था थी आता है तो वाज लीजिए, होगा होगी आए तो आप वहां पर विल बी लीजिए, है ना। अगर है तो इज, था थी तो वाज, होगा होगी आए तो विल बी लीजिए आप, और उसके बाद विल बी के बाद आप यहां पर ले लेंगे BOUND TO BE. क्या लेंगे आप? Bound to be. Bound to be के बाद उस चीज का नाम जो होनी ही है या होनी थी या होगी ही, उसका नाम ले लीजिए आप, बस उस चीज का नाम रख लीजिए वहां पे, बस और कुछ नहीं करना आपको यहाँ पे। देखिए एक सेंटेंस यहाँ पर, there was bound to be love, प्यार तो होना ही था। तो अब देखिए मैंने यहाँ पे करा क्या, कुछ भी नहीं करा यार, बहुत सिंपल, और हम बहुत अच्छा यूज़ है और हम यूज़ भी करते हैं दोस्तों इसका यूज़ हम। तो देखिए दिखाते हैं आपको, है ना, यस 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 यस। देखिए आप, मैंने कुछ नहीं करा यहाँ पे। देखिए सेंटेंस को, देयर लिया, ये रूल में था, ठीक है। फिर क्या रहा है, प्यार तो होना ही था, था रहा है, था आया तो वाज ले लिया मैंने यहाँ से, देखिए यहाँ पे मैंने वाज लगाया। फिर क्योंकि इज, वाज और विल बी, इनमें से एक चीज लेंगे आप, था थी आएगा तो वाज ले लिया, है ना। तो there was bound to be, देखिए पूरा रूल है, BOUND TO BE एक साथ आ गया, BOUND TO BE रख दिया मैंने यहाँ पे। फिर उस चीज का नाम ले लीजिए जो चीज होनी है या होनी थी या होगी। तो क्या होना था भैया, प्यार, प्यार होना था। तो प्यार को क्या कहते हैं, लव कहते हैं, आप सभी जानते हैं। तो मैंने यहाँ पे लव लगा दिया है ना, बन गया sentence, there was bound to be love, प्यार तो होना ही था, ऐसे यूज करें आप। फिर देखिए यहाँ पे, there was bound to be marriage, शादी तो होनी ही थी भाई, शादी तो होनी ही थी, तो कर लिया यार किसी ना किसी से, तो शादी तो होनी थी, आप english में बोलेंगे आप there was bound to be marriage, ऐसे यूज करेंगे यहाँ पर दोस्तों। तो चलिए देखते हैं एक दो और sentence. Yes, there is bound to be fight, लड़ाई तो होनी ही है। अब है आया तो मैंने यहाँ पे क्या लगाया, इज लिया यहाँ पे, क्योंकि होनी है, तो there is bound to be fight, लड़ाई तो होनी ही है। फिर अगला सेंटेंस देखिए यहाँ पे, there will be bound to be a problem, दिक्कत तो होगी होगी यार, दिक्कत तो होगी होगी भाई, एक आध दिक्कत तो होगी होगी। तो आप english में बोलेंगे there will be bound to be a problem, दिक्कत तो होगी। अगला sentence, there will be bound to be no problem, पक्का यार कोई दिक्कत नहीं होगी यार। There will be bound to be no problem, पक्का यार कोई दिक्कत नहीं होगी, ऐसे यूज करें आप। जब होगी होगा है तो will be bound to be no problem, कोई दिक्कत नहीं होगी। There will be bound to be inflation, महँगाई तो होगी भैया, महँगाई तो होगी ही होगी। There will be bound to be inflation, महँगाई तो होगी होगी, ऐसे आप यूज करेंगे BOUND TO BE का यूज। ठीक है दोस्तों, सो ऐसे यूज करेंगे आप यहाँ पर BOUND TO BE का यूज। तो आप कह सकते हैं यार, अ, there is bound to be fight, लड़ाई तो होनी है। तो जैसे आपने बोले यार there is bound to be marriage, यार शादी तो होनी है। देयर uh, आप ऐसे यूज़ करें there is bound to be problem, यार दिक्कत तो होनी है यार। तो there will be bound to be a problem, दिक्कत तो होगी होगी, ऐसे यूज़ कर सकते हैं आप। तो प्लीज़ जब भी आपको ऐसी english बोलनी हो तो आप इसी रूल का यूज़ कीजिएगा, बहुत अच्छा यूज़ है। प्लीज़ इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। और ऐसी english सीखने के लिए आप लाइक Share Subscribe करेंगे। KHATU SHYAM ENGLISH WALA, KHATU SHYAM ENGLISH WALA। Thanks for watching my video everybody, bye bye.